हालो फ्रेंज कैसे हो आप सब गुच्छू कॉर्णर है आपका स्वागत है उपस और व्रत के लिए साबुदाना के बड़े तो सब लोग बनाते हैं पर आज हम थोड़ा अलग बनाएंगे साबुदाना कबाब जिसमें हम स्टफिंग भी भरेंगे तो यह हमारे स्टफ्ट सा करना आपके फ्रेंज के साथ शेर करना और मेरी चानल गुच्छू कॉर्णर को सब्सक्राया ना अगूले और साथ में बेल की आइकटम को भी क्लिक करना ना गूले जिससे मेरी हर नई recipe का आपको notification मिलेगा और आप जल से जल मेरी सारी नई recipes देख पाएंगे तो चलिए अभी हम यह अपनी ताबुदाना कबाब बनाने की शुरुआत करते हैं उसके लिए मैंने एक कप साबुदाना लिया हुआ है उसके अंदर मैंने एक से सवा कप पानी डाला है और इसे हम पूरी राग या तो फिर छे से साथ गंड़े इसे बिगो के रखेंगे उसके बाद हम इसमें से सारा जो पानी है वो निकाल देंगे एक्स्ट्रा पानी को निकाल देंगे हम और उसको ऐसे ही हम 10 मिनिट तक रहने देंगे ताकि उसमें से जितना भी मौश्चर है वो निकल जाए उसके बाद मैंने तीन बड़े आलू लिये हुए है उदले हुए उ अद्रक और हरिमेज की पेस डाली है देड़ बड़ी चमच हम इसके अंदर शक्कर डालेंगे आदी छोटी चमच सबूत भूना हुआ जीरा डालेंगे स्वात के अनुसार उपवस का नमक डालेंगे हम बिगोए हुए हम उसके अंदर साबूत आने डालेंगे और ये सारी चीजों को हम एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और एक बार अच्छी तरह से मिक्स हो जाए उसके बाद इसके अंदर मैंने दो पड़ी चमच निम्बू का रस डाला हुआ है और इसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे आप निम्बू और शकर अपने ज्यादा या कम डाल सकते हो 10 मिनिट के लिए हम यह मिक्स्टर को फ्रिज में रखतेंगे अभी हम स्टफिंग बनाते हैं तो मैंने एक चोथाई कप हरा धन्या लिया है एक छोटी चमच अध्रक मिर्च का पेस्ट लिया हुआ है एक चुटकी सबूत जीरा का पाउडर इसी शक्कर दो से तीन चमच मैंने डेसिकेटड कोकोनट यानि खोपरे का पूरा डाला हुआ है 25 से 30 सिंगदाने डाले हुए हैं दो छोटी चमच मैंने नीम्बू का रस डाला हुआ है और उसके अंदर दो पड़ी चमच हम पानी डालेंगे और ये सारी चीजों को हम मिक्स्टर में अच्छी सी गाड़ी एक पेस्ट रेडी कर देंगे आप देख सकते हो काफी गाड़ी है उसके बाद जो किश्मिश आती है वो मैंने ली हुई है 10 से 12 उसे भी काट के हम ये मिक्स्टर के अंदर मिक्स कर देंगे और अभी साबुदाना की कबाब बनाने के लिए थोड़ा हम मिक्स्टर हाथ में लेंगे और उसे थोड़ा प्रेस करके पूरी जैसा बना देंगे और जो हमने स्टाफिंग रेडी किया था वो उसके अंदर भरके उसे अच्छे से पैक कर देंगे और उसके बाद हम इसका अच्छे से कबाब का शेप देंगे और प्लेट में रखते जाएंगे हम हमें जो सारा हमारा मिक्स्चर है वो सारे मिक्स्चर से इसी तरह से हमारे रोल्स रेडी करने हैं उसके बाद मैंने धोले कोले जो है वो बिना स्टाफिंग के बनाए हुए है शेप आप कोई भी दे सकते हो आपके अनुसान उसके बाद जो उप्वास का आठा आता है या तो फिर सामवत का आठा आता है उसके अंदर इसको अच्छे से रोल कर देना है हमारे कबाब को और हम उसे अच्छे से शेप दे देंगे और ये हो जाने के बाद जो सफेद तिल आती है उसके अंदर भी हम हमारे कबाब को रोल कर देंगे जिससे यह जब हम उसके तलेंगे तो उसको देखने में बहुत ही अच्छा लगेगा ये कबाब अभी हमारे कबाब फ्राय होने के लिए ready हो चुके हैं तो एकडम गर्म ओईल के अंदर हम मध्यमाच पे हमारे सारे कबाब को एक के बार देख करके डालेंगे और उसे फ्राय होने देंगे हम बीच-बीच में इसे चलाते रहेंगे क्योंकि हमें जो हमारे कबाब है वो थोड़े क्रिस्पी चाहिए और चारो और से उसको हम गोल्डन ब्राउन कलर के करने है तो दीरे-दीरे आप दे सकते हो कि अच्छी तरह से फ्राइ होने ही लगे हैं और कबाब की कला भी चेंज हो गया है और अभी हमारे कबाब एकदम बनके गोल्डन ब्राउन और क्रिस के साथ शेयर करना और मेरी चानल गुजु कॉर्णर को सब्सक्राइब करना ना भूले तो चलिए अभी हम मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में तब तक के लिए बाई बाई